राजनेताओं को भी अब नहीं मिलेगी पेंशन। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। जी हां दोस्तों, एकदम सही सुना है आपने। एक तरफ जहां केंद्रीय कर्मचारी हों या फिर राज्य सरकारों के कर्मचारी, सभी रिटायरमेंट के बाद सम्मानजनक जीवन जीने के लिए एक पेंशन की गारंटी की मांग कर रहे हैं। वहीं पर हमारे राजनेताओं को एक नहीं पाँच पाँच पेंशनें मिलती हैं। तो इसी को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सरकारी कर्मचारियों को पेंशन मिलनी चाहिए या फिर नहीं मिलनी चाहिए, इसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इसके अलावा राजनेताओं की पेंशन को लेकर जो फैसला लिया गया है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और यदि आप सरकार के इस कदम से सहमत हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है फिलहाल हिमाचल प्रदेश से। तो हिमाचल राज्य सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए दल बदलू विधायकों को अब पेंशन नहीं देने का फैसला किया है। हिमाचल प्रदेश में अब पार्टी बदलने वाले विधायकों को पेंशन नहीं मिलेगी। पेंशन के अधिकार से वंचित होने पर पूर्व विधायकों से पिछली रक-, पिछली रकम की भी वसूली की जाएगी। दल बदलुओं पर शिकंजा, शिकंजा कसते हुए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने मंगलवार को हिमाचल प्रदेश विधानसभा सदस्यों के भत्ते और पेंशन संशोधन विधेयक 2024 पेश किया, जिसका उद्देश्य विधायकों की पेंशन बंद करके उन्हें दल बदल करने से रोकना और हतोत्साहित करना है। अगर इस विधेयक को मंजूरी मिलती है तो अयोग्य घोषित विधायकों की पेंशन बंद करने का यह देश में पहला कानून होगा। सदन में चर्चा के बाद विधेयक पास किया गया। विधेयक के अनुसार अगर कोई व्यक्ति संविधान की 10वीं अनुसूची यानी कि दल बदल विरोधी कानून के तहत किसी भी समय अयोग्य ठहराया गया है तो वह अधिनियम के तहत पेंशन का हकदार नहीं होगा। विधेयक में इस संशोधन के तहत अयोग्य ठहराए गए विधायकों द्वारा ली जा रही पेंशन की वसूली का भी प्रावधान है। अधिनियम की धारा सिक्स बी के तहत पाँच साल तक की अवधि तक सेवा करने वाले प्रत्येक विधायक को छत्तीस हजार रुपये प्रति महीने पेंशन दी जाती है। धारा सिक्स ई में आगे कहा गया है कि प्रत्येक विधायक को पहले कार्यकाल की अवधि से अधिक प्रत्येक वर्ष के लिए एक हजार रुपये प्रति माह के अतिरिक्त पेंशन दी जाएगी। वहीं पर यह भी कहा गया है कि यदि कोई राजनीतिक नेता अपना दल बदल लेता है तो उसकी पेंशन रोक दी जाएगी। इसके अलावा ये भी कहा गया है कि यदि कोई व्यक्ति संविधान की 10वीं अनुसूची के तहत अयोग्य घोषित कर दिया जाता है तो वह इस अधिनियम के तहत पेंशन का हकदार नहीं होगा। 10वीं अनुसूची दल बदल विरोधी कानून से संबंधित है। तो अब यहाँ पर ये बड़ा फैसला लिया गया है, क्योंकि मौजूदा नियमों के अनुसार दल बदल करने वाले विधायकों को भी पेंशन मिलती रही है। तो इस फैसले के बाद अब अपना दल बदल करने वाले राजनीतिक नेताओं की पेंशन भी बंद हो जाएगी। तो आप ये मान लीजिए कि अब नेताओं की पेंशन पर भी कैंची चलने लगी है। कहीं कहीं पर नेताओं को बहुत ज़्यादा पेंशन मिलती है, कई पेंशनें वो लेते हैं, तो अब उनकी पेंशन पर भी एक्शन होना शुरू हो गया है। हिमाचल प्रदेश पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसने नेताओं की पेंशन को लेकर बड़ा कदम उठाया गया है। तो हिमाचल राज्य सरकार के द्वारा लिए गए इस फैसले के बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें आपके दोस्तों के साथ। चैनल के साथ बने रहें, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें हर एक यूजफुल अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।